पद्म विभूषण और मशहूर सितार वादक पंडित शिव कुमार शर्मा का आज मुंबई के पवनहंस शमशान घाट पर अंतिम संस्कार होगा। उनका मंगलवार को 83 साल की उम्र में निधन हो गया था। पंडित शिव कुमार शर्मा के पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए उनके आवास पर रखा गया। अभिनेता अमिताभ बच्चन, उनकी पत्नी जया बच्चन ने पंडित शिव कुमार शर्मा को उनके घर पर पहुंचकर श्रद्धांजलि दी। इसके अलावा अन्य लोग भी उनके अंतिम दर्शन के लिए पहुंचे। दोपहर 2:30 बजे राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा। पंडित शिव कुमार शर्मा का बुधवार को हार्ट अटैक से निधन हो गया था। वे भारत के जाने माने शास्त्रीय संगीतकारों में से एक थे, जिन्होंने फिल्मों में भी संगीत दिया था। पंडित शिव कुमार शर्मा को 1986 में संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड मिला था। उन्हें 1991 में पद्मश्री, 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। पंडित शिव कुमार शर्मा अपने आखिरी समय तक एक्टिव थे। उन्हें अगले हफ्ते भोपाल में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेना था। हालांकि वे गुर्दे की समस्या से जूझ रहे थे। सूत्रों के मुताबिक उन्हें मंगलवार को सुबह के वक्त हार्ट अटैक पड़ा। पंडित शिव कुमार शर्मा ने पाली हिल्स स्थित अपने आवास पर अंतिम सांस ली। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने पंडित शिव कुमार शर्मा के निधन पर दुख जताया। पीएम मोदी और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पंडित शिव कुमार शर्मा के निधन पर शोक जताया। पीएम मोदी ने ट्वीट किया, पंडित शिव कुमार शर्मा जी के निधन से हमारे सांस्कृतिक जगत की क्षति हुई है। उन्होंने वैश्विक स्तर पर संतूर को लोकप्रिय बनाया। उनका संगीत आने वाली पीढ़ियों को प्रोत्साहित करता रहेगा। उनके साथ हुई बातचीत मुझे याद है। तो इस तरह से दिग्गज अभिनेता अमिताभ बच्चन और पत्नी जया बच्चन दोनों ने पंडित शिव कुमार शर्मा को अंतिम श्रद्धांजलि दी। इसके साथ ही जावेद अख्तर, शबाना आजमी और हरिप्रसाद चौरसिया ने भी पंडित शिव कुमार शर्मा को अंतिम श्रद्धांजलि दी।